स्वागत है आप सबका, I am DIY Pro YouTube चैनल पे, मैं हूँ DD आपका यार, और आज है गुरुवार, और गुरुवार मतलब आज है 2 मिनिट थजडे का नया वीडियो, और अगर आपने रिसेंटली पर्चेस किया है एक ब्रैंड न्यू आइफोन, तो ये वीडियो आपके बहुत काम म आने वाला है, क्योंकि मैं बचाने वाला हूँ आपके पूरे 26,900 रुपए, तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना, इसको अगर लाइक नहीं किया है, तो जल्दी से लाइक कर दो, घड़ी को सेट करते हैं 2 मिनिट्स पे, और वीडियो स्टार्ट करते हैं, तो यार इसके साथ साथ हमें कहा जाता है, कि यार अपने आईफून के लिए एक वारंटी प्लान ज़रूर ले लेना, अब जो वारंटी प्लान अवेलेबल हैं इंडिया में, खास करके एपल से, उसमें बहुत ज़्यादा कन्फूशन है लोगों के मन में, तो एपल की तरफ से यह है कि आप इसको खरीद सकते हैं अपने आईफून के पर्चेस डेट से एक साल के अंदर, for example, अगर आपने अपना आईफून खरीदा है पिछले साल मार्च 10 को, तो इस साल मार्च 9 तक या मार्च 10 तक आप इसको खरीद सकते हैं और अपने आईफून की वारंटी को एक और साल एक्टेंड कर सकते हैं इसकी जो दूसरी अच्छी बात है कि इसकी जो प्राइजिंग है वो है सिर्फ 4,500 रुपीज जी हां आप 4,500 रुपीज में additional वारंटी खरीद सकते हैं अपने आईफून के लिए चाहे वो कोई भी आईफून हो और एक्टेंड कर सकते हैं अपन का manufacturing defect है तो Apple इसको treat कर देगा और repair या replace करके आपको नया आईफून दे देगा जो चीजें इसमें cover नहीं है वो है liquid या physical damage अगर आपको यह लगता है कि इस वीडियो से आपको कुछ फाइदा हो रहा है या आपने कुछ नया सीखा है तो जल्दी से करो चैनल को subscribe और on करो notifications को और like बटन दबाना खुलना मत अब problem यह है कि Apple ने कर दिया है Apple protection plan या APP plan को discontinue और आप उसे नहीं खरीच सकते हैं Apple के website से इसके बदले Apple ने launch किया है एक नया warranty plan जिसका नाम है Apple Care Plus अब जो Apple Care Plus है वो Apple protection plan की तरह ही खाम करता है जिसमें आपको warranty मिल जाती है hardware, software के लिए इसके कुछ additional features मिलते हैं जैसे कि accidental damage और screen damage लेकिन उसके लिए आपको देने पड़ेंगे कुछ additional charges अब problem क्या है इसमें वो मैं आपको बताता हूँ, सबसे पहला problem है कि आपको Apple Care Plus लेना पड़ेगा जब भी आप एक नया iPhone खरीद रहे हैं या अपने iPhone के purchase के 60 days के अंदर आपको इसक Apple Care Plus plan तो इसकी जो pricing है वो है 26,900 रुपीज यानि की लगभग 30% आपके iPhone के cost का सिर्फ warranty cost है, तो definitely ये एक logical decision नहीं है और आपको इसमें definitely spend नहीं करना चाहिए, तो अब आते हैं मुद्दे की बात पर कि अगर हम Apple Care Plus नहीं लेते हैं और बचाना चाहते हैं अपने 26,900 तो जो option available है वो है Apple Protection plan या APP plan अब आप बोलोगे यार तुमने तो कहा था कि ये plan discontinue हो चुका है, जी हाँ इस plan को आप नहीं खरीद सकते हैं Apple के website से, लेकिन आज भी कुछ authorized retailers हैं, resellers हैं जिनके पास ये plan available है और आप उसे खरीद सकते हैं और extend कर सकते हैं अपने iPhone की warranty को सिर्फ 4,500 रुपीज में, तो अगर आप extend करना चाते हैं अपने iPhone की warranty को और सिर्फ spend करना चाते हैं 4,500 रुपीज तो सारे details मैंने description में mention किये हैं और यहाँ पे आप scroll bar भी देख सकते हैं, इस number पे आप call करके अपने iPhone की warranty को extend कर सकते हैं और जब आप next year अपने iPhone को बेचेंगे तो प खतम हो जाए, इसका फाइदा आप उठा लीजिए, तो यार यह वीडियो कैसे लगा प्लीज बदाना comments में, अगर आपके कोई comments हैं तो उसको आप मेरे साथ share कर सकते हैं, चैनल को अगर subscribe नहीं किया है तो जल्दी से subscribe करो, like करो इस वीडियो को, share करो इस वीडियो को, join करो म अगर आप से मिलने आँगा अगले वीडियो में, तब तक के लिए, स्वस्त रहिए, मस्त रहिए, और वियस्त रहिए